आज के इस वीडियो में हमें कि ERP का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक देखेंगे जिसका नाम है BPR BPR मतलब Business Process Re-Engineering होता है तो यह टेखनोलोजी के बारे में हम देखेंगे कि यह क्या है इसके बारे में पढ़ेंगे इस वीडियो में तो चले स्टार्ट करता हम लोग तो यह BPR जो है ना कोई ज्यादा नहीं टेकनोलोजी नहीं है यह 1990 में फाउंड हुई एक टेकनोलोजी है और काफी बिजनेस उसको हेल्प करती है तो BPR है क्यार करता क्या है तो BPR मतलब Business Process Re-Engineering यह क्या करता है यह कोई बिजनेस करने का तरीका ना उसके मेथड को ही चेंज कर देता है पर एक point के माद मेरे मेरे रियलाईस करता हूँ कि आ o strategy से जरा कोए और रहा है. मेरा business गूरता हूँ. तो मैं क्या करता हूँ, मेरे panelists से बात करता हूँ. और मैरा बिसनेस का करने का तरीका है वही चेंज करता हूँ. और दिख्टा हूं कि मुझे profit आ रहा है कि नहीं तो business process engineering यही करने में help करता है तो 1990 में शुरुआत हुई थी इसके चार main components है यह याद करो पहला, दूसरा, तीसरा और चोता एक ही करके हम लोग देखते तो business, अभी कोई भी method हम लोग ऐसे ही implement नहीं कर सकते हैं कि किदर किदर अपने पूराने strategy में खामिया है और किदर किदर अपन भर सकते तो उसका planning चार phases में होता है तो पहले क्या करते हैं, पहले हम लोग process को identify करते हैं process को identify करना मतलब यहाँ पर हम दो चीजों को identify करते हैं एक कि हमारा पूराना process क्या exactly दूसरा, पूराने process में हम लोगो क्या disadvantages face हो रहे हैं समझ रहे हैं यह हम लोगो करना पड़ते पहले तो आपने को मालूम पड़ेगा कि में यह फालाना दिमकाना process यूज करता था और उसके मुझे से मेरे को यह मुश्किल आ रही है मेरे business में दूसरी चीज हम उसको review करते review करते हैं एक बार अपन उसमें अपडेट डालते हैं मतलब कि चल में पूराने process में छोटा सा change लाऊंगा तो क्या चीज होगा इसको हम लोगो करते हैं मतलब छोटे-चोटे changes में आपन ऐनालाइस करते हैं कि किदर किदर अपना strategy lag कर रहा है तो हम उसको design करते हैं अभी analyze करना दिमाग में सोचना और actually design करने में फड़ा करता है हैंगी नहीं तो फिर हम लोग design करते हैं actual plan करते हैं कि हाँ है इस चीज को मैं इधर-इधर लेकिया होगा इस चीज को इसके साथ connect कर दूगा तो actual design इसको field में हम लोग करते हैं और एक बड़ डिजाइन हो गया तो आपना business का structure चेंज कर सकते हैं पर अगर अपना testing fail हो गया अपने को real world में प्रॉफिट नहीं वह रहा है तो फिर implement करके फाइदा ही ना अपना पूराना business प्रोसेसरी इंजीनियर जाता अच्छा है तो यह है BPR इसके चार phases है इसका generally theory पूछा जाता है पाच marks के लिए गभी 10 marks के लिए पूछा जाता है case study के साथ तो मैंने इसका भी case study लिया एक example लिया आपका जो आप exam में लिख सकते हो वो मैंने पर परचेसरे और एक vendor है परचेसर रॉव मटिर साथानीरर जो और चीज रॉइब और यह चीज परवाइड करता है तो पहले क्या उता यह था परचेसर से कुछ ख़ीता था यह चीजों का यह वापस लेता था पर यह जो चीज नहीं इसको पैसे लेता हुर और इसे मेरे ओव चीज जो मेने खरी दी वो आपस ले रहा है इसमें बहुत खामिया थी किया यहां पर मैं इंदर मिडल अटक हो सकता था अगर बीच में कोई बंदा आगया और इस पर्चेस और को कुछ मॉडिफाय किया या फिर कुछ भी रखने के किया या फिर कोई भी क्या प्रक्टिस गया फिर हैक वैक किया कुछ तो फिर कोई भी चीज को मैनूपलिट कर सकते हैं अभी रहा है safe नहीं है तो वो मेरे को एक bill देगा, वो order का एक देगा कि हां भाई, तुने मेरे को पाइसा दिया, मेरे को सामान देने का है, तो मेरा एक purchase order उसके पास गया, पर जब मेरा purchase order vendor के पास गया ना, मैंने purchase order के एक copy बना लिया इधर, और ये copy को मैंने मेरे online accounts database में डाल दिया, समझ रहे हैं आप, जो purchase order है कि मैंने इसको पासा दिया, और वो जो जो चीशी है, उसका जो slip है मैंने vendor को दिया, और vendor के बाद मैंने उसके copy मेरे account section में दे दिया, अभी वो vendor क्या करेगा, vendor vendor को मिल गया purchase order, vendor वो सामान जाके deliver करेगा अपने घर पे, receive करेंगे अपन, और वो purchase order भी देगा, यहां पर, वो purchase order यहां पर आएगा, जो original वाला है ना गुम के, अभी जो accounts को अपन ने copy दिया था, बराबर, account से copy को match करेगा, यह जो copy है यह, इसको और इसको match करेगा, अगर यह दोनों same है, मतलब बीच में किसी ने मस्ती नहीं किया है, अपना सब safe हो गया, transaction ही secure, तो फिर हम लोग deal आगे करेंगे, हम लोग इसको पैसा दे देंगे cash, और इससे इस चीज़ का bill ले लेंगे, तो फोर्ड ने जोड़ा secure structure डाल दे अपने organization में, क्यूंकि उसको पुराने, अपने business strategy में बहुत सारे problem space हो रहे थे, तो यह था छोटा सा case study, आप चेदे एक diagram एक बार बना लो जो कि ए exam में जोड़ा सा extra marks मिल जाएगा, इसका, तो यही तमेर आज का video business process re-engineering के बारे में, तो हाओप आपको समझा होगा कि business process re-engineering क्या है, अगर समझा रेगा तो इस video को like करके share ज़रूर कर देना, मैं ERP को और videos बनाने वाला हूँ, चानल को भी subscribe करके रखना, thank you for watching all the best for your exams, हुआँ, चानल को बारे में,